Hello, I am Karuna from Vasudev Vidya Mandir and in today's class we'll do grade 10th physics chapter number 12th electricity and the code of this video is hash 71. तो इलेक्ट्रिसिटी जो चैप्टर है उसमें से भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मतलब आना ही आना है आपके पेपर में, वो है factors on which the resistance of a conductor depend, कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं कंडक्टर के जिस पर रेजिस्टेंस जो है वो डिपेंड करता है। तो पहले तो हम बात कर लेते हैं कि रेजिस्टेंस जो है वो होता क्या है। देखिए एक्चुअल में अगर मैं हिंदी मीनिंग की बात करती हूँ रेजिस्टेंस की, तो रेजिस्टेंस मीन्स किसी भी चीज़ को रेजिस्ट करना, किसी चीज़ को रोकना। तो हम यहाँ पर किसको रोकने की बात करेंगे, हम यहाँ पर जो है करंट को रोकने की बात करेंगे। तो अब हम जो बुकिश लैंग्वेज में, अ, डेफिनेशन लिखी है रेजिस्टेंस की वो देख लेते हैं। It is the property of the conductor which opposes the flow of electric current. मतलब किसी भी कंडक्टर की वो प्रॉपर्टी, वो गुण जिसकी वजह से वो करंट के फ्लो को रोकता है, उसको हम रेजिस्टेंस कहते हैं। ठीक है, तो कंडक्टर क्या होता है, कंडक्टर क्या होता है मतलब जिसमें से करंट फ्लो हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं कोई वायर की बात करूंगी, हमारे घर में इतनी सारी कॉपर वायर लगी होती है, तो उन सब में से करंट फ्लो हो जाता है, तो वो क्या है, कंडक्टर। बट उस कंडक्टर में से करंट के फ्लो को रेजिस्ट करना, रोकना, वो क्या कहलाता है, रेजिस्टेंस कहलाता है। ठीक है, तो, अ, S I unit of resistance is ohm. Resistance को हम किससे, अ, यूनिट क्या है इसकी, ओम। फॉर एग्जांपल अगर आपके कहीं भी लिखा हो 5 ओम, 4 ओम, 3 ओम न्यूमेरिकल्स में, तो that means आपको क्या चीज़ गिवन है, रेजिस्टेंस। तो अगर आप ये भी यूनिट कहीं भी देख लेते हैं ये साइन ओम का, तो आप समझ लीजिए कि आपको रेजिस्टेंस गिवन है। तो अब हम बात करते हैं फैक्टर्स की, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके, जिनके ऊपर जो है वो रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। First is length of the conductor. जब आप पेपर में लिखेंगे तो आप सिर्फ ये फैक्टर नहीं लिखेंगे लेंथ ऑफ कंडक्टर, आप इसको मतलब एरो वगैरह डाल के प्रॉपर आपको लिखना पड़ेगा। अगर आप सिर्फ ये 4 फैक्टर्स लिखेंगे तो उतने मार्क्स नहीं मिलेंगे। लेंथ ऑफ कंडक्टर, तो रेजिस्टेंस कैपिटल आर किसको डिनोट कर रहा है, रेजिस्टेंस को। तो resistance is directly proportionate to length of wire. Resistance is directly proportionate to length of wire. इसका मतलब क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट का मतलब होता है कि अगर रेजिस्टेंस और length of wire, length of wire बड़ी है तो रेजिस्टेंस भी ज़्यादा होगा, और अगर लेंथ ऑफ वायर जो है वो कम है तो रेजिस्टेंस भी कम होगा। समझ पा रहे हैं आप? तो मैंने यहाँ पर स्लैश में लिख कर देती हूँ जिससे आपको इजी रहेगा। Resistance is directly proportionate to length of conductor, या कंडक्टर क्या होगा, मेरा वायर ही तो होगा ना, ठीक है ना। तो अगर लेंथ ऑफ वायर मेरी ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा और लेंथ ऑफ वायर कम है तो रेजिस्टेंस कम होगा। अब हम ये एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कैसे, क्योंकि हमें कुछ भी रोट लर्निंग नहीं करना। रोट लर्निंग अगर हम करेंगे तो इतने सारे सब्जेक्ट्स हैं तो वह एग्जाम में तो भूल ही जाएँगे ना। तो अब आप सपोज देखिए, जैसे कि एक वायर है, ये इतनी इसकी लेंथ है, ज़्यादा लेंथ है, और एक वायर है जिसकी लेंथ जो है वो कम है, ठीक है। इन वायर में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, नेगेटिवली चार्ज होते हैं, आप लोगों को पता है इलेक्ट्रॉन्स, और प्रोटॉन्स जो हैं वो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, ठीक है। अब एक आप इस वायर को ना एक मतलब ट्रैफिक जैम के सिचुएशन से समझिए ताकि आपको याद रहे, मेमोराइज ना करना पड़े। अगर आप जो है ट्रैफिक जैम में फंसे हैं, ठीक है, और ये बहुत बड़ा हाईवे है, तो क्या होगा, आप इलेक्ट्रॉन्स को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आने में टाइम लगेगा, इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ आने में टाइम लगेगा। तो इसका मतलब क्या है, अगर और अगर इलेक्ट्रॉन्स यहाँ नहीं आ पाएँगे तो इलेक्ट्रॉन्स जिस डायरेक्शन में आते हैं करंट उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करता है। जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे करंट उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा। तो अगर इलेक्ट्रॉन्स ही नहीं आ पाएँगे तो करंट भी फ्लो नहीं हो पाएगा। मैंने क्या बताया, ये एक लॉन्ग हाईवे है, यहाँ पर ये सारी इलेक्ट्रॉन्स को आप गाड़ियाँ समझ लीजिए, कार्स खड़ी हैं। तो अगर ये जितना बड़ा हाईवे होगा और जितनी ज़्यादा गाड़ियाँ ट्रैफिक जाम में फंसी होंगी तो उन सबको निकलने में टाइम लगेगा। That means electrons को अपनी जगह पर आने में टाइम लगेगा, और इलेक्ट्रॉन्स अगर फ्लो नहीं हो पाएँगे तो करंट भी जल्दी से फ्लो नहीं हो पाएगा। समझ रहे हैं ना? तो इसीलिए मैंने कहा कि अगर लेंथ ऑफ वायर ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस ज़्यादा है। रेजिस्टेंस मतलब रुकावट एक तरीके से आप ज़्यादा है, मतलब करंट उतनी आसानी से फ्लो नहीं हो पा रहा। अब मैं दूसरी बात करूँ कि अगर जो, अ, अ, वायर की लेंथ जो है वो कम है, ठीक है, तो अगर वायर की लेंथ कम है तो इलेक्ट्रॉन्स जल्दी फ्लो हो जाएँगे, इधर आ जाएँगे, और अगर इलेक्ट्रॉन्स जल्दी आ जाएँगे तो करंट भी जल्दी फ्लो हो जाएगा। तो समझ पा रहे हैं ना आप मेरी बात? अगर वायर की लेंथ कम है तो रेजिस्टेंस क्या होगा, रेजिस्टेंस भी कम होगा, रुकावट कम होगी। अगर मैं कहती हूँ ये छोटी एक सड़क है, छोटी सी सड़क में आप, अ, क्या कहते हैं, एक छोटी सी लेन में ट्रैफिक में फंस गए हैं, ये चार गाड़ियाँ हैं, तो आप इस लेन से बहुत ही जल्दी निकल जाएँगे, है ना। तो अगर इलेक्ट्रॉन्स जल्दी अपनी जगह पर आ जाएँगे तो इलेक्ट्रॉन्स एक जगह पर आ जाएँगे, that means current उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो जाएगा, तो रेजिस्टेंस क्या होगा, कम होगा। तो लेंथ ऑफ वायर अगर कम है तो रेजिस्टेंस भी कम होगा। यहाँ तक क्लियर है। सेकंड, अब हम बात करते हैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की।
तो resistance is inversely proportionate to area of cross section. Resistance is inversely proportionate to area of cross section का मतलब आप समझिए क्या है कि अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस कम होगा, और अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम है तो रेजिस्टेंस जो है वो ज़्यादा होगा। इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट का मतलब क्या है, अगर एक इंक्रीज़ हो रहा है तो दूसरा डिक्रीज़ होगा, और अगर एक डिक्रीज़ हो रहा है तो दूसरा इंक्रीज़ होगा। तो मैंने आपको क्या बताया है कि resistance is inversely proportionate to area of cross section. अगर एरिया ऑफ <coughs> क्रॉस सेक्शन ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस कम होगा, और अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम है तो रेजिस्टेंस जो है वो ज़्यादा होगा। इस चीज़ को भी हम एक तरीके से समझते हैं। कैसे समझेंगे हम इस बात को? फॉर एग्जांपल देखिए, अब यहाँ पर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो है वो ज़्यादा है, एरिया जो है जगह ज़्यादा मिली है इलेक्ट्रॉन्स को मूव करने के लिए, ठीक है ना। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मतलब इलेक्ट्रॉन्स को आप ये देख रहे हैं ना कि इलेक्ट्रॉन्स को मूव करने के लिए एरिया ज़्यादा मिल गया, जगह ज़्यादा मिल गई, तो सारे इलेक्ट्रॉन्स आराम से एक जगह पर आ जाएंगे। आप समझ पा रहे हैं, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा है तो सारे इलेक्ट्रॉन्स आराम से यहाँ आ गए, और इधर इलेक्ट्रॉन्स आ गए तो करंट इसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो गया। तो that means क्या है, रेजिस्टेंस कम है, रुकावट कम है। समझ आप आ रही है आप लोगों को? जैसे अगर मैं बात कर रही हूँ कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा है, ज़्यादा एरिया होने की वजह से इलेक्ट्रॉन्स आराम से एक साइड आ सकते हैं पर्टिकुलर डायरेक्शन में। अगर इलेक्ट्रॉन्स इजीली फ्लो कर पाएंगे that means current भी आसानी से फ्लो कर पाएगा, तो रेजिस्टेंस क्या होगी, कम होगा, ठीक है। दूसरे केस में हम यहाँ पर देखते हैं कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम है, इलेक्ट्रॉन्स को मूव करने के लिए जो स्पेस मिला है, जो एरिया मिला है वो कम है। अब कम एरिया होने की वजह से उनको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आने में टाइम लगेगा, इलेक्ट्रॉन्स को मूव करने में टाइम लगेगा, और जब तक इलेक्ट्रॉन्स मूव नहीं होंगे that means current भी मूव नहीं होगा। तो मैंने क्या बताया, अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो है कम है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम है तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, रुकावट ज़्यादा होगी और करंट जो है वो इजीली फ्लो नहीं हो पाएगा। यहाँ तक भी आप लोगों को क्लियर होगा। थर्ड is resistivity. देखिए रेजिस्टिविटी को हम किससे, जैसे हम ओवरऑल क्या लिखते हैं रेजिस्टेंस को, resistance is directly proportionate to Is directly proportionate to length of wire, inversely proportionate to area of cross section. और एक हम ये सिंबल लगा देते हैं, ये होता है रो। क्या होता है? रो। रो जो है वो किसी भी एलिमेंट की जो है वो रेजिस्टिविटी को बताता है। रेजिस्टिविटी का मतलब है आ, किसी भी मेटल की एबिलिटी फ्लो ऑफ करंट को रोकने की, the ability of a metal to resist the flow of current is known as resistivity of that particular element और मेटल। समझ में आती है बात? अब मैं यहाँ पर इस बात को एक एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ। कैसे मैं बताती हूँ, मैंने तीन, अ, अ, दो एलिमेंट अगर मैं लेती हूँ, बात करती हूँ, जैसे कॉपर की बात करते हैं हम और हम बात करते हैं सिल्वर की, ठीक है। तो we all know कि हम लोगों के घर में जो है वो आ, क्या बोलते हैं, जो वायर्स होती हैं, इलेक्ट्रिकल वायर्स होती हैं, वो कॉपर की लगी होती है, सिल्वर की नहीं होती। ऑल्दो सिल्वर जो है वो बहुत ही एक अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, but due to high cost ये एक्सपेंसिव है सिल्वर, तो इसीलिए हम जो है इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स में सिल्वर का इस्तेमाल तो नहीं करते हैं। तो अब मैं कहती हूँ silver is a very good conductor of electricity as compare to copper. Copper भी बहुत अच्छा है बट सिल्वर कॉपर के कंपैरेटिव ज़्यादा अच्छा है। तो अगर सिल्वर ज़्यादा अच्छा कंडक्टर है तो that means इसमें से करंट आसानी से फ्लो होगा, और अगर ये करंट इजीली फ्लो होगा इसमें तो सिल्वर की रेजिस्टिविटी क्या होगी? सिल्वर की रेजिस्टिविटी आप बताइए, सिल्वर की रेजिस्टिविटी जो है वो लो होगी। मतलब सिल्वर की रेजिस्टिविटी लो होने का मतलब क्या है? सिल्वर जो है वो एक ऐसा एलिमेंट है या एक ऐसा मेटल है जो कि फ्लो ऑफ, जिसको करंट को रोकने की जिसकी क्षमता जो है वो बहुत कम है। समझ रहे हैं? तो इसका रेजिस्टेंस क्या होगा? कम होगा। अब मैं बात करती हूँ कॉपर की। Copper is also a good conductor of electricity but silver के कंपैरेटिव थोड़ा सा कम है ये। तो कॉपर अच्छा कंडक्टर है बट ये कुछ एक्सटेंट तक जो है वो फ्लो ऑफ जो है रेजिस्टेंस को जो है मतलब रेजिस्ट कर लेता है करंट को। तो इसका मतलब इसका भी रेजिस्टेंस क्या होगा? कम होगा। इसका भी रेजिस्टेंस कम होगा, मतलब करंट को रोकने की एबिलिटी इसकी भी कम होगी। समझ में आई बात? तो रेजिस्टिविटी मैंने क्या बताया है? Ability of of an element और of a metal to resist the flow of the current. अगर कोई एलिमेंट या अगर कोई मेटल बहुत अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का तो उसकी रेजिस्टिविटी जो है उतनी ज़्यादा कम होगी, ठीक है। और अगर कोई एलिमेंट या फिर मेटल जो है वो बहुत अच्छा कंडक्टर नहीं है, it is not a very good conductor of electricity, तो उसकी रेजिस्टिविटी जो है वो हाई होगी। और रेजिस्टिविटी को हम किससे डिनोट करते हैं, हम ये सिंबल से डिनोट करते हैं, ये वाला सिंबल जिसको हम क्या कहते हैं, रो, आर एच ओ, रो। तो लास्ट अगर हम बात करते हैं टेम्परेचर की, किसकी, टेम्परेचर की, तो रेजिस्टेंस जो है वो टेम्परेचर पर भी डिपेंड करता है। अब हम देखते हैं कि टेम्परेचर बढ़ने से रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है या फिर टेम्परेचर बढ़ने से रेजिस्टेंस कम होता है। तो सपोज़ आप ये देखिए, ये बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, एक वायर में। अब मैं यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो बढ़ा देती हूँ, टेम्परेचर मैंने इंक्रीज़ कर दिया। अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज़ करती हूँ मतलब मैंने हीट करना चालू कर दिया, हीट या फिर, ठीक है ना, तो अब टेम्परेचर इंक्रीज़ होने की वजह से क्या होंगे, ये इलेक्ट्रॉन्स इधर उधर यहाँ वहाँ कहीं भी मूव करने लगेंगे, कहीं भी मूव करेंगे। अब मूव करने की वजह से इनको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आने में लग जाएगा टाइम, और अगर इनको पर्टिकुलर डायरेक्शन में टाइम लगेगा आने में तो कहीं ना कहीं फ्लो ऑफ करंट जो है वो भी रुक जाएगा। तो मैं आपको क्या बताना चाहती हूँ कि अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस भी ज़्यादा है। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो रुकावट भी ज़्यादा है। सिंपल सी एक बात समझो, एक कमरे में दस लोग हैं, आग लग जाती है उस कमरे में, तो उनको एग्जिट करने में टाइम लगेगा ना। टेम्परेचर बढ़ गया, क्यों? कोई इधर भाग रहा है, उधर भाग रहा है, ठीक है ना। तो वही बात हो रही है कि अगर टेम्परेचर बढ़ गया हीट की फॉर्म में तो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो रैंडमली अलग-अलग जगहों पर भागेंगे और उनको एक पर्टिकुलर जगह पर एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आने में लगेगा टाइम। अब टाइम लगने की वजह से क्या होगा, अगर इलेक्ट्रॉन्स जगह पर नहीं आ रहे तो करंट फ्लो नहीं होगा। तो that means मैंने क्या बताया है कि टेम्परेचर ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस भी ज़्यादा है। तो रेजिस्टेंस और टेम्परेचर के बीच में कैसा रिलेशन हो गया, डायरेक्ट रिलेशन हो गया, पॉजिटिव रिलेशन हो गया। अब मैं अगर बात करती हूँ टेम्परेचर कम है तो ऑब्वियस सी बात है आपका रेजिस्टेंस भी जो है वो कम होगा। अगर टेम्परेचर कम होगा, नॉर्मल होगा, तो इलेक्ट्रॉन्स आराम से फ्लो करके एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आ जाएंगे और करंट भी जो है वो फ्लो हो जाएगा। तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, कम। तो ये चारों के चारों आपको all four factors you have to write in exam. तो आप सिर्फ रेजिस्टेंस नहीं लिखेंगे, सिर्फ मतलब अगर क्वेश्चन आता है what are the factors on which resistance of a conductor DependsBy, तो before writing all these four factors you have to first define what is resistance and You just not mention all these four factors, but you have to mention these factors in symbolized form. Arrow करके आप मेंशन करेंगे तभी तो आपका आंसर जो है बाकी के, बाकी स्टूडेंट्स के आंसर से ज़्यादा बेटर लगेगा, ठीक है ना। So I hope all these things, this topic is clear to all of you. Thank you for watching my video. Please like, share and subscribe.